हमारे सभी गणमान्य शिक्षक गणों का मेरा नमस्कार, सुप्रभात। साथियों, जैसे कि आप लोगों को पता है कि डीजी साथ द्वारा अपने अपने विद्यालय में जितने सारे विद्यार्थी हैं उन सारे विद्यार्थियों को झारखंड डीजी स्कूल ऐप में रजिस्ट्रेशन कराना है। तो सारे बच्चे के पास स्मार्टफोन नहीं है, बहुत कम रिपोर्ट आ रहा है कि बच्चे रजिस्ट्रेशन कर पा रहे हैं। तो ऐसी परिस्थिति में जब सरकार की ओर से हमें आदेश मिला है तो हम लोग उसको क्या करेंगे कि अपना मोबाइल से आप एक से अधिक बच्चों का झारखंड डीजी स्कूल ऐप में कैसे रजिस्ट्रेशन करेंगे, इस वीडियो में हम पूरा विस्तार से आप लोगों को बतलाएंगे। तो साथियों, वीडियो में अंत तक बने रहिएगा। अगर वीडियो बहुत ज़्यादा पसंद आ जाए तो वीडियो को लाइक करना नहीं भूलिएगा, प्लीज़ लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। और मेरा YouTube channel raza education को अगर आप सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। तो साथियों, हम लोग चलते हैं कि बच्चों का जो हम लोग झारखंड डीजी स्कूल ऐप में रजिस्ट्रेशन करेंगे अपने मोबाइल से, तो कैसे करेंगे। तो इसको रजिस्ट्रेशन करने के लिए हम लोगों के बच्चे के बारे में दो तीन पॉइंट बहुत ज़रूरी है कि जानना है। पहला, बच्चा किस विद्यालय में पढ़ता है, तो आप उसके आधार पर उसका रोल नंबर आपको मिल जाएगा। उसके बाद आपका स्कूल जिस ब्लॉक में है वो ब्लॉक मिल जाएगा, वो ज़िला मिल जाएगा, स्कूल का नाम मिल जाएगा। उसके बाद हमको रजिस्ट्रेशन में बच्चे की और क्या इन्फॉर्मेशन चाहिए, तो बच्चा का मोबाइल नंबर चाहिए जिसमें हमको रजिस्ट्रेशन करना है, और बच्चा का सही नाम आपको पता होना चाहिए, तो आप अपना मोबाइल से खुद से उनका रजिस्ट्रेशन आसानी से कर सकते हैं। तो चलते हैं बिना किसी देरी का हम लोग इसका रजिस्ट्रेशन करने चलते हैं, और किस प्रकार रजिस्ट्रेशन करेंगे वो आपको हम दिखा रहे हैं। तो साथियों, सबसे पहले हम लोग को गूगल प्ले स्टोर पर जाना है। और जैसे ही गूगल प्ले स्टोर पर हम जाएंगे उसके बाद यहाँ पर टाइप करेंगे, जैसे यहाँ मेरा ऑलरेडी टाइप किया हुआ है, देखिए यहाँ पर ये टाइप आप करेंगे गूगल प्ले स्टोर में झारखंड डीजी स्कूल ऐप, ये आप टाइप करेंगे। तो साथियों, यहाँ बगल में आपको एक दाहिना साइड इंस्टॉल दिख रहा है, इसको आपको इंस्टॉल कर लेना है। तो इसको इंस्टॉल कर लेने के बाद अब देखिए इसको इंस्टॉल हम कर रहे हैं, इंस्टॉल हो जा रहा है, देखिए अभी हो जाएगा कुछ ही देर में। तो ये इंस्टॉल मेरा लगभग हो गया है, तो ये इंस्टॉल हो रहा है।
तो आप इन्फॉर्मेशन लेके बैठे रहेंगे सारे बच्चे का, और आप आसानी से बच्चों का आप Jharkhand digi school app में रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। तो साथियों हम चलिए चलते हैं और ये देखते हैं कि आइए अब देखते हैं, यहाँ पर आ गया हमारा सब कुछ ओके हो गया। digi school नीचे ओपन दिख रहा है, आप उसको ओपन करेंगे। ओपन करने के बाद झारखंड सरकार यानी गवर्नमेंट ऑफ झारखंड लिखा हुआ रहेगा, हेमंत सोरेन हमारा मुख्यमंत्री का फोटो है। तो इसको आप यहाँ स्काइप करने का है, आप स्काइप कर देंगे। स्काइप करेंगे उसके बाद आपको जो मिल रहा है देखिए यहाँ पर ई विद्या वाहिनी के लिए, तो यहाँ कंटिन्यू का ऑप्शन दिख रहा है आपको डीजी स्कूल ऐप में। तो ये कंटिन्यू का बटन आप क्लिक कर देंगे तो आपको इस प्रकार का ये खुल जाएगा। तो इसमें साथियों जो नंबर हमको देखना है कि हमको ऐड करना है, यानी इसको इसका ग्रुप में हमको इसको बनाना है, तो उसके लिए हमको क्या करना है, सबसे पहले आप कंफर्म अगर नहीं है तो आप उस मोबाइल नंबर को यहाँ डालेंगे। जैसे हम एक मोबाइल नंबर विजय मिर्धा का देख रहे हैं कि ये रजिस्टर हुआ है या नहीं, तो 6200747484, और यहाँ पर लॉगिन का ऑप्शन में जाइएगा, यहाँ लिख रहा है मोबाइल not registered. इसका मतलब है इन्होंने अपना अकाउंट registration Jharkhand digi school app में नहीं किया है। तो साथियों जब नहीं किया है तो हम क्या करेंगे, यहाँ नीचे देखिए न्यू स्टूडेंट रजिस्ट्रेशन here यहाँ दिख रहा है, इसको आप यहाँ पर क्लिक करेंगे। तो जैसे ही आप क्लिक करेंगे ये वाला आपका पेज खुलेगा। देखिए डिस्ट्रिक्ट, इसमें बच्चे का क्या क्या इन्फॉर्मेशन देना है, कुछ ही इन्फॉर्मेशन देना है, तो उसमें 5-6 इन्फॉर्मेशन। तो पहला है डिस्ट्रिक्ट का नाम, तो मेरा जो डिस्ट्रिक्ट है वो दुमका है, तो हम यहाँ पर दुमका देख रहे हैं कि कहाँ है दुमका। दुमका हमको यहाँ पर मिल गया, दुमका को हमने डाल दिया साथियों। अब ब्लॉक, आपका स्कूल किस ब्लॉक में पड़ता है उस ब्लॉक को सिलेक्ट करना है। तो मेरा स्कूल शिकारीपाड़ा ब्लॉक में पड़ता है, तो हमने शिकारीपाड़ा ब्लॉक सिलेक्ट कर लिया। अब स्कूल का सिलेक्शन करने के लिए आ रहा है, तो मेरा स्कूल हाई स्कूल चकलता गंदरकपुर है, तो हम चकलता गंदरकपुर को सेलेक्ट कर रहे हैं। तो देखते हैं किधर है चकलता गंदरकपुर, आप खोजिएगा इस प्रकार से तो आपको मिल जाएगा। तो मेरा चकलता गंदरकपुर हम देख रहे हैं कहाँ पर है, उसके बाद उसको वहाँ पर आपको ओके कर देना है। चकलता गंदरकपुर थोड़ा खोजना पड़ेगा, हमको लगता है ज़्यादा नीचे ऊपर चले आए क्या, देख रहे हैं नहीं मिल रहा है, तो ऊपर हमको लगता है ज़्यादा हम नीचे आ गए। तो इधर देखते हैं चकलता गंदरकपुर ऊपर में ही होगा। तो थोड़ा सा पहला बार में आपको खोजने में थोड़ा दिक्कत होगी, तो हम अब उसको खोज रहे हैं, देख रहे हैं कि जैसे हमको मिलेगा उसके बाद हम वहाँ पर उसको क्लिक कर देंगे। तो हमारा स्कूल का नाम यहाँ पर देखिए RKHS Chakalta Gandarakpur, इसको आप ओके कीजिएगा तो ये मेरा स्कूल का नाम आ गया।
अब बच्चा किस क्लास में पढ़ रहा है, तो आपको पता है कि बच्चा किस क्लास में पढ़ रहा है। ये बच्चा मेरा क्लास 10 में पढ़ रहा है, तो हम क्लास 10 का दिए। अब यहाँ पर बच्चा का मोबाइल नंबर डालेंगे, तो मोबाइल नंबर है 6200747484, ये बच्चा का नंबर है। एक बार फिर आप कंफर्म हो लीजिएगा, 6200747484, और यहाँ पर आप उसको क्लिक करेंगे तो ये इतना आ जाएगा। अब स्टूडेंट का नाम लिखना है, सही नाम, तो इसका नाम है विजय, तो हम विजय लिख रहे हैं, विजय नाम है इसका, विजय, ये हो गया विजय। और उसके बाद मिर्धा है, तो यहाँ पर आप मिर्धा, विजय मिर्धा, तो ये विजय मिर्धा हमारा आ गया। तो साथियों ये जब आ गया तो आप एक बार इन्फॉर्मेशन को फिर से चेक कर लेंगे कि आप सही भरे कि नहीं। डिस्ट्रिक्ट दुमका, ब्लॉक शिकारीपाड़ा, स्कूल नाम RK high school Chakalta Kendrapur, class 10, mobile number मिला लीजिएगा और बच्चे का नाम देख लीजिएगा। और रजिस्टर्ड में आप क्लिक कीजिएगा, तो जैसे रजिस्टर्ड में किया, देखिए इस बच्चा का रजिस्ट्रेशन सक्सेसफुली हो चुका है। अब हुआ है कि नहीं, आप यहाँ से फिर चेक करके लॉगिन होने के लिए चेक कर सकते हैं। तो 6200747484 और यहाँ पर आप क्लिक कीजिएगा। क्लिक करने के बाद ये दिख रहा है कि ये already Jharkhand digi school app में रजिस्टर्ड हो चुका है। तो साथियों बाएं साइड तीन गो एरो जो दिख रहा है, इस एरो को आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको दिखेगा कि विजय मिर्धा क्लास 10 रजिस्टर्ड हो गया है। तो साथियों जैसे इसका रजिस्टर होगा उसके बाद आप लॉग आउट जो लास्ट में दिख रहा है उस लॉग आउट को आप क्लिक करेंगे तो ये लॉग आउट और यहाँ पर यस कर देंगे, आप लॉग आउट हो गए। अब साथियों हमको एक दूसरा नंबर है नकुल बागती का, इसको हमको ऐड करना है। एक बच्चा का हो गया, हम दूसरा बच्चा का कर रहे हैं नकुल बागती का। तो नकुल बागती का हम रजिस्ट्रेशन कर रहे हैं, तो इसका हम यहाँ क्या करेंगे, मोबाइल नंबर पहले चेक कर लेंगे कि कोई कहीं ये रजिस्ट्रेशन तो कर तो नहीं लिया है। अगर आपको जानकारी नहीं है तो आप 825227272930, ये मोबाइल नंबर है इसका नकुल बागती का, 825227 930। यहाँ पर हम लॉगिन हो रहे हैं तो देखिए ये रजिस्टर्ड है। तो रजिस्टर्ड है। अब नकुल बागती है कि कोई दूसरा इस पर रजिस्ट्रेशन किया है वो आपको पता लगाना है पहले। रजिस्ट्रेशन तो है बच्चे का, तो आप ये तीन गो एरो का चिन्ह में देखिए तो यहाँ पर देख लीजिए नकुल बागती रजिस्टर्ड नहीं है, बल्कि आशा बागती रजिस्टर्ड इस मोबाइल में है।
ये मैंने इस ऐप में रजिस्टर्ड किया हुआ है। तो साथियों अगर आप चाहिएगा कि यहाँ हम बदलें तो my profile में जाइएगा, तो my profile में जाने के बाद ये आपको सुधारने का ऑप्शन आएगा। तो ये आशा बागती क्लास 8 का स्टूडेंट है और ये मेरा विद्यालय में ही एडमिशन लेंगी। नकुल बागती जो लिया है, जिनकी बहन है आशा बागती, वो 8 में था, इस बार 9 में मेरा ही स्कूल में एडमिशन लेगी। तो अगर हम यहाँ पर नकुल बागती का भर देते हैं तो फिर आशा बागती का भी रजिस्ट्रेशन हमको कराना होगा। तो ऐसी परिस्थिति में हम क्या करेंगे कि देखिए ये बच्चा का अगर रजिस्ट्रेशन है, अब हमारा स्कूल में ये ना एडमिशन ले चुकी है, तो आशा बागती मेरा स्कूल में एडमिशन ले चुकी है, लेकिन वो क्लास 10 में है और ये 8 में है। और इन्फॉर्मेशन ये देखिए, दुमका जिला, दुमका डिस्ट्रिक्ट, ब्लॉक भी दुमका, क्लास भी 8 है। तो इसको हमको आशा बागती के ही रहने देते हैं। तो उसको आप क्या कीजिएगा कि यहाँ पर आप देखिए इसमें, अब आप देखिए कि कहाँ कहाँ, तो यहाँ पर पहला तो जिला हमारा भी दुमका था, आशा बागती जहाँ रजिस्ट्रेशन की थी वो भी स्कूल का जिला दुमका था, तो उसको वैसे छोड़ देना है। यहाँ पर ब्लॉक को चेंज कर देंगे क्योंकि मेरा स्कूल का ब्लॉक जो है शिकारीपाड़ा है, तो हमने शिकारीपाड़ा को डाल दिए। अब स्कूल का नाम हम सिलेक्शन करेंगे, तो मेरा स्कूल जो है वो स्कूल यहाँ पर हम खोज रहे हैं कि मेरा स्कूल है कहाँ। तो गंदरकपुर जो है RK high school Chakalta Gandrakpur को हम यहाँ सेलेक्ट करते हैं। फिर से देखते हैं कहाँ पर है वो RK high school Chakalta Gandrakpur. थोड़ा स्कूल तो खोजने में दिक्कत हो रहा है, थोड़ा टाइम लग जा रहा है, एक दो बार करने के बाद आसानी हो जाएगा। फिर हम नीचे ज़्यादा चले गए। तो RK high school Chakalta Gandrakpur देखिए ये दिखेगा नहीं, ये ज़्यादा आ गया। आप देखते हैं, इसको खोजिए, तो थोड़ा सा टाइम लग रहा है खोजने में, तो इसमें थोड़ा सा समय लग सकता है खोजने में। हम लोगों को स्कूल हम लोगों को खोजने में थोड़ा टाइम लग सकता है, तो उसको आप टाइम दिया। हाँ, यहाँ पर है देखिए RK high school Chakalta Gandrakpur, तो इसमें हम इसको ई कर दिए। अब क्लास ये 8 थी, अब हम यहाँ मेरा स्कूल यहाँ दो ही क्लास पढ़ाई होता है, 9 और 10, तो ये 9 में चले गया। नंबर तो वही रहेगा और लड़की का नाम भी वही है। ये अपडेट में हम डाल दिए। तो ये आशा बागती का रजिस्ट्रेशन ऑलरेडी पहले था, लेकिन ये पहले मिडिल स्कूल में था दुमका जिला का, अब वो मेरे स्कूल का विद्यार्थी हो गई और क्लास 9 का विद्यार्थी हो गया। तो प्रश्न उठता है कि हम नकुल बागती का क्या करेंगे। नकुल बागती के लिए फिर से आप एग्जिट होइए और उसको कांटेक्ट करके अल्टरनेट नंबर, दूसरा नंबर लीजिए। तो उसके बाद हमने उसका दूसरा नंबर लिया है नकुल बागती का, और उसका हम रजिस्ट्रेशन फिर से करेंगे। तो वो दूसरा नंबर को भी हम लोग चेक करके देख लेंगे कि वो नंबर कहीं 7858969645 कहीं ये रजिस्टर्ड तो नहीं है, ऑलरेडी नहीं है। तो ये मोबाइल नंबर रजिस्टर्ड नहीं है, तो हमको इस नंबर पे हम फ़ोन करके पूछ लिए थे, तो नकुल बागती का रजिस्ट्रेशन आपको यहाँ से कर देना है। तो साथियों नकुल बागती का रजिस्ट्रेशन करने के लिए अब हमको क्या करना है, वो मेरा स्कूल का कक्षा 10वीं का विद्यार्थी है, तो उसके लिए हम डिस्ट्रिक्ट पहले सेलेक्ट करेंगे। तो हमारा दुमका जिला है तो दुमका जिला में चले गए। ब्लॉक को सिलेक्ट करना है तो शिकारीपाड़ा ब्लॉक है तो शिकारीपाड़ा ब्लॉक हम सेलेक्ट कर लिए। स्कूल का नाम सेलेक्ट करना है तो अब हम स्कूल का नाम चकलता गंदरकपुर सेलेक्ट कर रहे हैं। देखिए हाई स्कूल चकलता गंदरकपुर हमको यहाँ जो दिख रहा है उसको हमको सेलेक्ट कर लेना है। जैसे पहले पीछे वाले में हम लोग किए उसी प्रकार से यहाँ हाई स्कूल चकलता गंदरकपुर को हमको सेलेक्ट कर लेना है। तो देखिए आगे बढ़ते जाइए, आपको मिलेगा या पार हो गया, देखें लगता है कि पार हो गया। तो फिर से हम लोग ज़्यादा दूर तक निकल गए तो चकलता गंदरकपुर पार हो गया। तो फिर से हम लोग उसको वहाँ जाएंगे। चकलता गंदरकपुर खोजने में थोड़ा सा ये बहुत सारा स्कूल का नाम आ जा रहा है जिसके वजह से दिक्कत हो रही है, लेकिन एक खोज के आपको यहाँ पर ओके करना है। तो चकलता गंदरकपुर कहाँ चला गया, तो इसको हम लोग देख रहे हैं चकलता गंदरकपुर कहाँ है। उसके बाद उसको हम लोग ये करेंगे, पार हो जा रहा है, धीरे धीरे करके देखते हैं कि चकलता गंदरकपुर कहाँ पर है। हमरा थोड़ा दूर में है, दिक्कत हो जा रहा है स्कूल तो खोजने में थोड़ा सा प्रॉब्लम हो रहा है। साथियों देखिए यहाँ पर आपका अब दिखेगा बेनागड़िया शिकारीपाड़ा, इसके आगे चलते रहिए गंदरकपुर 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 किधर गया। तो साथियों ये देखिए आपको RK high school Chakalta Gandrakpur यहाँ पर दिख रहा है। तो इसको हमने सिलेक्ट कर लिया, तो इसका स्कूल का पता चल गया। क्लास तो हमने बताया कि इसका क्लास 10 का ये विद्यार्थी है तो हमने क्लास 10 लिखा। अब इसका मोबाइल नंबर को यहाँ एंट्री करेंगे जिसको हम फ़ोन करके दूसरा मोबाइल नंबर लिए थे, 7858969645। यहाँ पर नाम लिखेंगे स्टूडेंट का नकुल बागती। तो यहाँ पर हो गया नकुल, नकुल हो गया और बागती, तो ये बागती, नकुल बागती, तो ये नकुल बागती आ गया। अब ये देखिए इसका इन्फॉर्मेशन सब सही है कि नहीं, तो वो देख लीजिए आप मिला करके। और जैसे ही सब मिल जाएगा रजिस्टर्ड कर दीजिएगा, तो सक्सेसफुली ये रजिस्टर्ड हो गया, नकुल बागती रजिस्टर्ड हो गया। तो उसका मोबाइल आप डाल के देख लीजिएगा कि ये सही में रजिस्टर्ड हुआ कि नहीं, 7858969645। तो ये देखिए नकुल बागती का रजिस्ट्रेशन हो चुका है। अब फिर बायां साइड आप क्लिक करके देखिए, देखिए नकुल बागती क्लास 10 आपको लिख दिख रहा है। तो ये आपका नकुल बागती का रजिस्ट्रेशन हो गया। तो साथियों अब हम लोग दूसरा एक और दूसरा हम लोग देखेंगे और हम लोग किस प्रकार कर सकते हैं रजिस्ट्रेशन। तो इसके बाद आगे बढ़िएगा, इस प्रकार आपको आ सकता है। तो अगर आशा को हम लोग वहाँ आशा बागती को अगर हम वहाँ करके नकुल को कर देते तो आशा को हमको फिर से करना पड़ता, इसलिए उसको फ़ोन करके उसका दूसरा नंबर ले लिए और आशा बागती को उसी में हम 9 कर दिए और नकुल बागती को अलग से रजिस्ट्रेशन कर दिए। अब एक नंबर और है जिसका हमको रजिस्ट्रेशन करना है, तो वो देखिए नंबर पहले डालिए। तो किसका डालना है, तो 9955, उसके बाद 63, उसके बाद 52, उसके बाद 82। पहले हम ये चेक करते हैं कि ये नंबर रजिस्टर्ड है क्या नहीं है। ये मोबाइल नंबर रजिस्टर्ड नहीं है, तो नहीं है तो क्लियरली है हो गया कि ये जो स्टूडेंट का नाम है वो है विश्वनाथ पाल, ये रजिस्ट्रेशन नहीं किया है। तो साथियों फिर से हम कहाँ जाएंगे, तो वही रजिस्ट्रेशन का जो नीचे ऑप्शन है उसको क्लिक कीजिएगा। फिर वही सब करना है, डिस्ट्रिक्ट को डालना है सबसे पहले। तो मेरा दुमका ज़िला है, मैंने दुमका ज़िला डाला। ब्लॉक जो है वो मेरा शिकारी पड़ा है, तो शिकारी पड़ा हमने डाल दिया। स्कूल का नाम हमारा RK high school Chakalta Gandrakpur है, तो उसको हम डाल देंगे अभी गंदरकपुर का खोज के, हाई स्कूल चकलता गंदरकपुर को छोड़ के खोज करके और वहाँ पर हम ऑप्शन में डाल देंगे। थोड़ा सा टाइम लगेगा इसको खोजने में, आप देखते जाइएगा। हाई स्कूल चकलता गंदरकपुर जैसे आएगा उसको हमको वहाँ पर क्लिक कर देने से यहाँ आ गया हाई स्कूल चकलता गंदरकपुर, और वो देखिए स्कूल का नाम में वो आ गया। तो जैसे स्कूल का नाम के सामने आ गया तो अब सिलेक्ट करना है हमको क्लास को, तो कौन सा क्लास है, 10 क्लास का है। अब इसका आप मोबाइल नंबर डालेंगे जो आपके पास पहले से अवेलेबल है, तो 9955635282 ये हो गया नंबर, और नाम है इसका विश्वनाथ पाल। तो विश्वनाथ पाल SH Vishwanath TH Vishwanath और पाल, तो विश्वनाथ पाल हमने लिख दिया, विश्वनाथ पाल। और इसको आप क्या कीजिएगा, आप एक बार फिर देख लीजिए, सारा इन्फॉर्मेशन दिख रहा है। अब आप क्या कीजिएगा कि इसको रजिस्टर्ड कर दीजिएगा, इसको ये रजिस्टर्ड कर दीजिए। तो ये रजिस्टर्ड हो गया, सक्सेसफुली रजिस्टर्ड हो गया। अब आगे हम देख रहे हैं कि इसका नंबर डाल के कि ये सही में उसका रजिस्ट्रेशन हो गया, 9955635282, और लॉगिन होके देखिएगा कि देखिए इसका सक्सेसफुली हम रजिस्ट्रेशन हो गया है और वो उसी का है कि नहीं। देखिए विशाल पाल क्लास 10, तो ये हो गया। तो ये हम आराम से कर सकते हैं। और उसके बाद अगर एक हम लोग और देखते हैं कि एक बच्चा का हम लोग पहले चेक नहीं किए और हम रजिस्ट्रेशन करना शुरू कर दिए, एक गुलाम रसूल लड़का का नाम है, तो उसका हम भरना शुरू कर दिए। तो सबसे पहले हम डिस्ट्रिक्ट भरेंगे, तो डिस्ट्रिक्ट हमने भर दिया। उसके बाद सिलेक्ट ब्लॉक, ब्लॉक भी हमने शिकारीपाड़ा डाल दिया। अब सिलेक्ट स्कूल है, तो स्कूल भी हम अपना डाल रहे हैं इसमें। स्कूल में भी हमने पहले उस नंबर को चेक नहीं किया कि ये मतलब झारखंड स्कूल डीजी ऐप में रजिस्टर्ड है या नहीं है उसका चेक हम नहीं करके सीधा हम भरना शुरू कर दिए हैं। तो भरने के बाद ये स्कूल का नाम भी डाल दिए हम, क्लास भी, ये क्लास 10 का विद्यार्थी है उसको भी डाल दिया। उसका मोबाइल नंबर हम यहाँ डाल रहे हैं 8102626651, ये उसका मोबाइल नंबर है। और यहाँ स्टूडेंट का नाम है जो है उसको लिखेंगे गुलाम रसूल, गुलाम रसूल, गुलाम रसूल, ये हो गया गुलाम रसूल, स्टूडेंट का नाम हो गया। अब इसको हम रजिस्टर्ड कर रहे हैं, तो रजिस्टर्ड करने के बाद लिखता है मोबाइल नंबर ऑलरेडी एग्जिस्ट, यानी पहले से ही इस मोबाइल नंबर में रजिस्टर्ड है, हमने चेक नहीं किया था। और यहाँ पर हमको जब मिल गया तो आप क्या करेंगे साथियों, कि ओके का बटन दबाएंगे और यहाँ पर लॉगिन सबसे रजिस्टर्ड के नीचे जो है लॉगिन है, इसमें लॉगिन करके आप देख लीजिएगा क्या सही में ये रजिस्टर्ड है और उसी के नाम से है कि किसी दूसरे के नाम से। तो 8102626651 ये आप लोग डाल दिए और हम यहाँ पर इसको लॉगिन हो गए। तो ये तो लॉगिन तो सही में लॉगिन किया हुआ है, इसमें रजिस्टर्ड किया हुआ है ये मोबाइल। और हम देखते हैं बायां साइड का तीन जो लकीर है उसको, लेकिन ये हाँ उसी स्टूडेंट का गुलाम रसूल क्लास 10 वही विद्यार्थी है और मेरा ही स्कूल है कि नहीं, my profile में जाके देखिएगा हमारा ही स्कूल का है, सारा चीज़ इन्फॉर्मेशन देखिए मेरा ही स्कूल का है। तो आप इनको छोड़ दीजिएगा क्योंकि ये ऑलरेडी मेरा स्कूल में क्लास 10 का विद्यार्थी था और इन्होंने रजिस्ट्रेशन कर लिया है। अगर नहीं करता तो इस प्रकार से साथियों बहुत सारा जितना बच्चे हैं उनका मोबाइल नंबर लेकर के और आप आसानी से इसमें झारखंड डीजी स्कूल ऐप में रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। तो इसमें ज़रा सा भी दिक्कत नहीं है। तो साथियों वीडियो आप लोगों को कैसा लगा कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिखिएगा और वीडियो अगर बहुत ज़्यादा पसंद आ गया हो और लाइक करना अगर भूल गए हैं तो प्लीज़ इसे लाइक ज़रूर कर दीजिए और मेरा YouTube channel raza education को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। तो साथियों अंत तक वीडियो में बने रहने के लिए मैं सभी गणमान्य शिक्षकों को पुनः दिल से बहुत बहुत धन्यवाद देता हूँ।